Everyone, welcome back to my channel. देखिए, आज मैं आप लोगों के लिए ये मास्क के साथ ये टोपी बनाकर लाई हूँ। तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। ये cap मैंने 10 से 7 साल के लिए बनाई है। गर्ल्स और बॉयज़ कोई भी इसको कैरी कर सकते हैं। और मैंने इसमें देखिए मास्क भी बताया हुआ है अलग से बनाना, और इस मास्क को आप हटा भी सकते हैं, अगर आप इसको लगा के रखना चाहते हैं तो लगा भी सकते हैं। दोनों तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
देखिए, अगर आप इसको हटाना चाहते हैं मास्क को तो आप इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। हेड पर इस तरह से लगाकर यूज़ कर सकते हैं। दोनों तरह से इसका लुक बहुत अच्छा आता है। अगर आप इस मास्क को हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर मैंने कांच दिया हुआ है और टोपे में मैंने ये बटन लगाया हुआ है। ऐसे भी आप इसको हटा सकते हैं। बहुत कंफर्टेबल है, बहुत ईजी है इसको बनाना। वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिएगा अच्छे से समझने के लिए। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं।
देखिए, यहाँ पर मैंने 10 फंदे डालकर इसको उल्टा उल्टा बुना है और ये देखिए काफ़ी सारा हमने इसको बुन लिया है अपने cap की गोलाई के हिसाब से। जितनी आपको गोलाई रखनी है उस हिसाब से आप इसको बना लेंगे, इसकी लेंथ तैयार कर लेंगे। डबल करने के बाद अगर हम इस पट्टी को मेजर करेंगे तो 7 इंच हमने इसकी चौड़ाई रखी है। 10 नंबर की सिलाइयों से मैंने इसको बुना है, थोड़ा सॉफ्ट आता है। और इसमें देखिए आपको करना क्या है, इसको हमने पूरा ऐसे ही बुना है। पहला फंदा उतारा, धागा आगे किया और ये 10 फंदे हमने उल्टे उल्टे इस तरह से दोनों साइड से ऐसे ही बुने हैं। इस तरह से। फिर दूसरी साइड से भी हम इसको ऐसे ही बुनेंगे। देखिए पहला फंदा उतारेंगे और इस तरह से। ये देखिए अब हम इसको यहाँ से बंद करेंगे। ये देखिए दो फंदे एक साथ लेंगे और बंद कर देंगे। फिर ये फंदा इस पर डालेंगे, दो फंदों को एक साथ। ये पूरे के पूरे 10 फंदे हम बंद कर देंगे।
इस तरह। अब देखिए हमें क्या करना है, इस धागे को हम पीछे रखेंगे यहाँ से ऐसे, और इसके बाद इसकी पूरी लाइन के यहाँ से ये वाले फंदे हम उठाएंगे। देखिए इस तरह से यहाँ आपको चेन दिखाई देगी, इसी चेन के अंदर से हमें इस तरह से एक एक करके फंदा उठाना है। ये फंदा जो हमने सिलाई के शुरू में बिना बुने उतारा था, ये वही फंदा है जिसकी यहाँ पर चेन दिखाई देती है। ये देखिए बहुत ही इजीली आप फंदे उठा पाएंगे, हर चेन के अंदर से इस तरह से फंदे उठाने हैं। ये देखिए इस तरह से ये पूरे फंदे मैं यहाँ से यहाँ तक एंड तक उठा लूँगी, यहाँ तक। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसको हमें कैसे स्टार्ट करना है। अब देखिए फंदे हमने सारे यहाँ पर उठा लिए हैं और ये हमारी रॉन्ग साइड है, तो रॉन्ग साइड से हम इसको स्टार्ट करेंगे बनाना। देखिए कैसे बनाना है। पहला फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। क्योंकि ये बैक साइड है और ये हमारी फर्स्ट रो है तो इसको हम बिल्कुल सिंपल बनाएंगे। एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, धागा आगे किया, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। ये पूरी रो हम इसी तरह से बना लेंगे। उसके बाद मैं आपको राइट साइड से दिखाती हूँ इसको हम किस तरह से बनाएंगे। देखिए रॉन्ग साइड हमने इसकी कंप्लीट कर ली है। अब हम राइट साइड पर हैं और राइट साइड में हमें थोड़ा सा इसमें चेंज करना है। देखिए पहला फंदा उतारेंगे, पहला फंदा सीधा है और इसके बाद अगला फंदा जो हमारा उल्टा है उसको हम उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब आपको यहाँ ध्यान देना है कि ये जो सीधा फंदा है इसको हम यहाँ से बनाएंगे, एक स्टेप नीचे से बनाएंगे इस तरह से। धागा आगे करेंगे, उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे और सीधा फंदा हर बार हम ऐसे ही बनाएंगे। उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे और सीधा फंदा नीचे से बनाएंगे। और अब हमें देखिए ये ध्यान रखना है कि सीधी साइड से भी हम ऐसे ही बुनेंगे और उल्टी साइड से भी हमें ऐसे ही बुनना है, क्योंकि हमें इसमें रिब पैटर्न डालना है, तो इसको हम ऐसे बनाएंगे दो, दोनों साइड से।
ये देखिए, इस तरह से हम इसको बना लेंगे और इसी तरह से बुनते हुए इसकी लेंथ हम कंप्लीट करेंगे। इसको हम ऊपर की तरफ बढ़ाएंगे। तो ये बढ़ाने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। आपको सीधी साइड से भी ऐसे ही बुनना है और उल्टी साइड से भी ऐसे ही बुनना है। तो ये बुनने के बाद मैं इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर इसको हम बंद करेंगे और फिर इसकी सिलाई करेंगे।
इसको लगभग मैंने साढ़े पाँच इंच तक बढ़ा लिया है। अब देखिए इसमें हम घटाई करेंगे। हमें यहाँ पर कैप की घटाई किस तरह से करना है। ये देखिए, पहला फंदा हम हर बार की तरह उतारेंगे। अब हम यहाँ पर चार फंदे सीधे बुनेंगे, तीन और ये चार। ये देखिए सीधे सीधे फंदे बुनेंगे और इससे अगले दो फंदे हम इस तरह से दो का एक करेंगे ऐसे। फिर अगले चार फंदे हम सीधे बुनेंगे। फिर हम दो का एक करेंगे। फिर हम चार फंदे सीधे बुनेंगे। और फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे। ये देखिए सीधा बुनते हुए अब हमें सारे फंदे यहाँ पर सीधे ही बुनने हैं। हर चार फंदे के बाद हम दो का एक करेंगे। इस पूरी सिलाई में हमें यही करना है। एक, दो, तीन, चार, फिर से दो फंदों का एक करेंगे। एक, दो, तीन, चार। देखिए ये वाली रो हम पूरी इसी तरह से लास्ट तक यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे इसको घटाई करते हुए। इसके बाद रॉन्ग साइड से मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए हम इसकी रॉन्ग साइड पर हैं, तो रॉन्ग साइड को हम पूरा उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। पहला फंदा उतारेंगे, ये देखिए इस तरह से हम इसको पूरा उल्टा बुनेंगे इस सिलाई को।
ये सिलाई हम इसी तरह से उल्टी बुनकर कंप्लीट करेंगे। अब फिर से हम यहाँ पर राइट साइड पर हैं। अब देखिए हम यहाँ पर स्टार्टिंग में तीन फंदे सीधे बुनेंगे। पहली सिलाई में हमने चार फंदे सीधे बुने थे, उसके बाद हमने दो का एक किया था। अब हम यहाँ पर तीन फंदे सीधे बुनेंगे और उसके बाद दो का एक करेंगे। दो का एक कर दिया, एक, दो, तीन। ये देखिए तीन फंदे बुने, फिर हम दो का एक करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, उसके बाद फिर से हम दो का एक करेंगे। अब देखिए राइट साइड से हम इसको यहाँ पर नीचे से नहीं बुन रहे हैं, अब हम बिल्कुल सिंपल बुनेंगे इस तरह से। इस वाली सिलाई में हम इसी तरह से पूरा रिपीट करते हुए इसकी घटाई करेंगे। ये देखिए ऐसे हर तीन फंदे बुनने के बाद हम दो का एक करेंगे। इसके बाद जो उल्टी सिलाई होगी इसकी वो हम पूरी उल्टी बनाकर कंप्लीट करेंगे। फिर मैं राइट साइड से आपको दिखाती हूँ इसमें हमें क्या करना है। देखिए राइट साइड पूरी करने के बाद, देखिए रॉन्ग साइड पूरी करने के बाद फिर से हम राइट साइड पर हैं और अब हम यहाँ पर दो फंदे बुनने के बाद दो फंदे का एक करेंगे। ये देखिए दो का एक किया, फिर दो फंदे बीच में बुनेंगे और यहाँ पर दो फंदों का एक करेंगे। दो फंदे बुने, फिर दो का एक किया। तो इसी तरह से हम इस सिलाई को पूरा करेंगे और बैक साइड से उल्टी सिलाई पूरी उल्टी करने के बाद मैं राइट साइड पर आपको दिखाती हूँ। अब देखिए रॉन्ग साइड पूरी करने के बाद हम फिर से राइट साइड पर हैं। अब हम यहाँ पर एक फंदा उतारेंगे और अगले दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए दो का एक कर दिया है। अब एक फंदा बुनेंगे, अगले दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए इस सिलाई को हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे।
अब ये देखिए लास्ट रो भी हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम लेफ़्ट साइड पर हैं, अब हम रॉन्ग साइड पर हैं और यहाँ से हम ये धागा थोड़ा सा लंबा छोड़ेंगे सिलाई के लिए। अब देखिए हम यहाँ से एक एक फंदा करके सुई में डालते हुए जाएंगे और इन फंदों को यहाँ पर हम बंद करेंगे।
ये देखिए, इसको उल्टी साइड से मोड़ते हुए यहाँ पर हम टाका लगा देंगे इसमें। इसको हम इस साइड से अटैच कर देंगे। ये देखिए, इसके साथ मिला के हम इसको पक्का कर देंगे। अब इसको हम यहीं पर छोड़ेंगे और यहाँ से अब हम इसका बॉर्डर बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए, ये वाला हिस्सा हमारा अलग हो गया है, ये कंप्लीट है। देखिए, ये हमारी दूसरी वाली साइड है और यहाँ पर भी हमें इस तरह से चेन जो दिखाई देंगी, इन्हीं चेन्स के अंदर से हम फंदे उठाएंगे। ये देखिए, पहली चेन के अंदर से हम इस तरह से फंदे उठाएंगे और जितने फंदे हमने ऊपर उठाए थे सत्तर फंदे, सत्तर फंदे ही हम यहाँ पर भी उठाएंगे इस तरह से। और सेम यही वाला बॉर्डर हम यहाँ पर बनाएंगे, उल्टे और सीधे का वही चीज़ हम इस साइड बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से पहले मैं यहाँ पर सारे फंदे उठा लेती हूँ, फिर मैं इसको बढ़ाने के बाद आपको बंद करना बताऊंगी कि इसको हमें किस तरह से बंद करना है। देखिए, सारे फंदे उठाने के बाद हम इसको इसी तरह से बुन लेंगे और थोड़ा सा मैं इसको बुनने के बाद आपको दिखाती हूँ इसे हमें कैसे बुनना है। अब ये देखिए, यहाँ पर हमने फंदे उठा लिए थे। पूरे फंदे उठाने के बाद सत्तर फंदे हमारे आए हैं इसमें और ये बॉर्डर हमने उसी तरह से बनाया है जिस तरह से यहाँ पर बुनाई की थी। अब ये कंप्लीट हो गया है हमारा। तो अब हम इसको यहाँ से बंद करेंगे। ये देखिए, इस तरह से दो का एक करते हुए हम इसको बंद कर देंगे और इसको हम ज़्यादा टाइट भी नहीं रखेंगे, ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखेंगे, बिल्कुल नॉर्मल हाथ से इसको हम बंद करेंगे। ये देखिए, इस तरह से आएगा ये। और इसी तरह से हम ये सारे फंदे इसके बंद कर लेंगे यहाँ तक, एंड तक। फिर इसकी सिलाई करेंगे, ये मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, ये फंदे हमने सारे लास्ट तक बंद कर लिए हैं। अब हम इस टोपी को उल्टा करेंगे इस तरह से और यहाँ से इसकी सिलाई करेंगे यहाँ से यहाँ तक। ये देखिए, जहाँ पर, ये देखिए जहाँ पर हमने इसका सिरा छोड़ा था वहीं से हम इसको सिलते हुए जाएंगे और दोनों साइड से एक एक फंदा उठाकर इसको हम इस तरह से सिलेंगे।
ये देखिए इस तरह से सिलते हुए हम इसको लास्ट तक सिलेंगे यहाँ तक और इसको बंद कर देंगे। देखिए कैप की सिलाई हमने कर ली है, इसको सीधा कर लिया है, कैप हमारी कंप्लीट है। अब इसमें हम मास्क अटैच करेंगे। तो मास्क कैसे बनाएंगे देखिए, देखिए हमने यहाँ पर ग्यारह फंदे डालकर इसको उल्टे उल्टे की चार सिलाइयाँ कर ली हैं। ये देखिए दो लाइंस आपको नज़र आ रही होंगी, तो चार सिलाइयाँ हमने उल्टी उल्टी की हैं। अब हम देखिए इसमें काज बनाएंगे, क्योंकि हमें इसको बटन के साथ अटैच करना है, तो हम इसमें काज बनाएंगे। पहला फंदा उतारेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए इस सिलाई पर हमारे पास चार फंदे हैं। अब हम यहाँ पर काज बनाएंगे, ये धागा इस तरह से लपेटेंगे सिलाई पर और अगले दो फंदे का एक करेंगे इस तरह से। अगले चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे, दो, तीन और ये चार। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको यहीं से पलटेंगे। पहला फंदा हर बार हमें उतारना है क्योंकि इसी से हमारी जो फिनिशिंग है इसी से आएगी, चेन इसी से बन के आएगी लास्ट में। ये देखिए अगले सारे फंदे हमें ग्यारह फंदे पूरे इसी तरह से उल्टे उल्टे बुनने हैं। ये देखिए ये हमारा काज वाला फंदा है जो हमने यहाँ पर बनाया था, इसको भी हम ऐसे ही बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर इसको पलटेंगे और अभी इसमें हम दो या तीन सिलाइयाँ और बनाएंगे बिल्कुल प्लेन। इसके बाद हम इसमें फंदे बढ़ाना स्टार्ट करेंगे मास्क बनाने के लिए। अगर आप बड़ों के लिए ये मास्क बना रहे हैं तो आपको इसमें कम से कम पंद्रह या फिर सत्रह फंदे रखने होंगे। यहाँ पर मैंने ग्यारह फंदों से ये मास्क स्टार्ट किया है। ये देखिए हर बार इस तरह से फंदा उतारेंगे और इस फंदे को हम थोड़ा सा टाइट रखेंगे। अगले सारे फंदे हम उल्टे बनाएंगे। ये देखिए काज भी हमारा यहाँ पर बन गया है। जितना बड़ा हमें बटन चाहिए उसके लिए सफिशिएंट है। देखिए यहाँ पर हम पांच फंदे बुनेंगे, दो, तीन, चार और ये पाँच।
पांच फंदे हमने इस साइड बुन लिए हैं, ये हमारा छठा फंदा है और पांच फंदे हमारे इस साइड हैं, दो, चार और एक ये पांच। अब देखिए इस बीच वाले फंदे पर हम यहाँ पर फंदे बढ़ाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे, इसको हम उल्टा बुनेंगे इस तरह से और इसको हम ड्रॉप नहीं करेंगे। इसके बाद यहीं से इस सिलाई के ऊपर ऐसे एक लूप बनाएंगे और इसी फंदे को हम दोबारा से बुनेंगे। ये देखिए ऐसे। तो इस तरह से यहाँ पर हमारे दो फंदे एक ही बार में बढ़ जाएंगे और आगे के फंदे हम उल्टे उल्टे बुनेंगे। अब यहीं से बैक साइड पर आएंगे, पहला फंदा उतारेंगे, आगे के फंदे हम उल्टे उल्टे बुनेंगे। देखिए फंदा हमें एक ही सिलाई पर बढ़ाना है, दूसरी सिलाई पर हमें फंदा नहीं बढ़ाना है। तो यहाँ पर हम हर तीसरी सिलाई पर फंदे बढ़ाएंगे। ये देखिए ये जो फंदे हमने बढ़ाए थे इनको हम एक एक करके इस तरह से बुनेंगे। हर सिलाई पर हमारे, हर तीसरी सिलाई पर हमारे यहाँ पर दो फंदे बढ़ेंगे एक साथ। तो एक बार मैं आपको और दिखाऊंगी यहाँ पर किस तरह से हमें फंदा बढ़ाना है। ये देखिए पहला फंदा उतारा, छः। अब हम यहाँ पर छः फंदे हो गए हैं। पिछली बार यहाँ पर हमारे पांच फंदे थे क्योंकि एक फंदा इस साइड बढ़ गया है और एक फंदा इस साइड। देखिए इस तरह से आप यहाँ पर एक मार्कर का यूज़ भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको ये पता रहे कि हमारा सेंटर वाला फंदा कौन सा है। अगर आप भूल जाते हैं बीच में तो यहाँ पर आप एक मार्कर यूज़ कर सकते हैं इस तरह से। अब ये हमारा जो फंदा है ये सेंटर वाला फंदा है, इस पर हम हर बार एक ही तरह से फंदा बढ़ाएंगे। ये देखिए इस तरह से। इसको ड्रॉप करने से पहले एक बार हम इसको रैप करेंगे, लूप बनाएंगे और फिर इस फंदे को बुनेंगे। तो यहाँ पर हमारे एक से तीन फंदे बन जाते हैं ये। इसके बाद अगले छः फंदे हम नॉर्मली बुनेंगे जैसे बुनते हैं। और ये उल्टी सिलाई बिल्कुल प्लेन बनाएंगे। यहाँ पर हमें फंदा नहीं बढ़ाना है, हमें राइट साइड पर ही फंदा बढ़ाना है। और पूरी जो बुनाई है हमारी इसमें हमने इसको उल्टे उल्टे से बनाया है, तो इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी बनाने में, बहुत ही इजी है ये। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इसको इजीली बना पाएंगे।
ये देखिए इस तरह से बुनते हुए हम थोड़ा इसको बढ़ा लेते हैं। तो ये बढ़ाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसे हमें इस, इसके फंदे हम काउंट करेंगे कितने फंदे हमें इसके बनाए हैं। अब देखिए इसमें हमने फंदे बढ़ा लिए हैं तो यहाँ पर हम फंदे काउंट करेंगे कितने हैं हमारे, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस और एक तैंतीस। तैंतीस फंदे हैं हमारे यहाँ पर और इसको हमने करीब तीन इंच तक बढ़ा लिया है। अब हम इसको बिना फंदा बढ़ाए हुए बुनेंगे, बिल्कुल प्लेन प्लेन बुनना है। हमने जो ये मास्क है ये पूरा दस इंच का बनाना है, तो तीन इंच हमने यहाँ पर बुना है। अब थोड़ा हम यहाँ पर इसको बिना फंदे बढ़ाए हुए बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर अब हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे क्योंकि ये बीच वाला जो पोर्शन होता है यहाँ पर हमें इसको बुनना है। उसके बाद जब हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा फिर हमें उसी तरह से फंदे घटाने हैं जिस तरह से हमने दो दो फंदे एक एक सिलाई में बढ़ाए हैं। ये देखिए अब हम यहाँ पर कोई भी फंदा नहीं बढ़ाएंगे और इसको बिल्कुल प्लेन प्लेन बुनते हुए जाएंगे, उल्टा उल्टा ही बुनना है। ये देखिए दोनों साइड से हम इसी तरह से बुनेंगे इसको बिना फंदा बढ़ाए हुए। तो इसको हम इतना बुन लेते हैं। अब देखिए इसको हमने बुन लिया है और इसमें हमने बिना फंदा बढ़ाए हुए इसको यहाँ तक बना लिया है। इसकी लाइंस गिनेंगे अब हम। तो यहाँ पर हमने छोड़ा था इसको और यहाँ से हमने इसको बिना फंदा बढ़ाए हुए बुना है। तो ये लाइंस हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। सत्रह लाइंस हमने यहाँ पर बनाई हैं इसकी। अब हम यहाँ पर आधे आधे फंदे इस साइड करेंगे, आधे इस साइड करेंगे और बीच में हम तीन फंदों का एक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर तीन, तीसरे बीच वाले फंदे पर हम दो फंदे बढ़ा रहे थे, उसी तरह से अब हम इसको घटाना शुरू करेंगे और घटाते घटाते हम इसको इतना बुनेंगे जहाँ पर हमारे फंदे जितने से हमने स्टार्ट किया था, यहाँ हमने ग्यारह फंदे से स्टार्ट किया था तो ग्यारह फंदे हमारे रह जाएंगे, वहाँ तक हम इसको बुनेंगे। तो ये मैं आपको करके दिखाती हूँ। देखिए स्टार्टिंग में तो हम इसको ऐसे ही बुनेंगे, पहला फंदा उतारेंगे।
देखिए पंद्रह फंदे हमने यहाँ पर इसके बुन लिए हैं। अब ये देखिए जो बीच वाला फंदा है हमारा ये है, तो एक फंदा हम इस साइड से लेंगे और एक फंदा इस साइड से, और इस बीच वाले फंदे पर हम तीन फंदों का एक करेंगे। इस तरह से सिलाई में तीन फंदे डालेंगे और तीन फंदों का एक कर देंगे ऐसे। बाकी के फंदे हम ऐसे ही बुनेंगे। जैसे हमने फंदे यहाँ पर बढ़ाए थे। देखिए जिस तरह से हमने यहाँ पर फंदे बढ़ाने में सिर्फ एक ही सिलाई पर फंदे बढ़ाए थे, अगली सिलाई हमने बिल्कुल प्लेन बनाई थी, उसी तरह से यहाँ पर भी हमें सिर्फ एक ही सिलाई पर फंदे बढ़ाने हैं और इससे अगली सिलाई जो है बिल्कुल प्लेन बनानी है, इसमें हमें कोई फंदा नहीं घटाना है। देखिए ये वाली सिलाई बिल्कुल प्लेन बनाएंगे। इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए पिछली बार हमने पंद्रह फंदे बुने थे, अब की बार हम ये वाले चौदह फंदे बुन लेंगे। हर बार हमारा दोनों साइड से एक एक फंदा कम होगा क्योंकि हर सिलाई पर हम तीन फंदों का एक फंदा करेंगे। अब ये देखिए, या तो आप यहाँ पर भी मार्कर यूज़ कर सकते हैं। ये फंदा आपको नज़र आएगा, यहाँ पर देखिए डबल फंदे नज़र आएंगे आपको। यहाँ पर हमने तीन का एक किया था, ये देखिए मोटा मोटा सा नज़र आएगा। तो इस फंदे के एक, इस फंदे के इस साइड वाला फंदा और इस फंदे के इस साइड वाला फंदा, इन तीन फंदों को हम एक करेंगे हर बार। ऐसे ही हमें इसी फंदे के ऊपर दोनों साइड से एक एक फंदा लेकर तीन फंदे का एक फंदा करना है और इस तरह से बुनते हुए हम इसको वहाँ तक बुन लेंगे जहाँ तक हमने जिन फंदों से स्टार्ट किया था। तो हमने यहाँ पर ग्यारह फंदों से स्टार्ट किया था, तो ग्यारह फंदे तक हम इसको बुन लेंगे जब तक हमारे पास ग्यारह फंदे रह जाएंगे।
तो एक सिलाई पर हमें फंदे घटाने हैं और अगली सिलाई हमें प्लेन बुननी है, तो इसको हम कंप्लीट कर लेंगे ऐसे ही। देखिए इसको घटाते हुए हमने इतना बुन लिया है, बिल्कुल इसी के बराबर इसको हमने बुना है। ये देखिए अब जहाँ पर हमारी घटाई रुकी है तो यहाँ पर हमने ग्यारह ग्यारह फंदे छोड़े हैं घटने के बाद, और इसके बाद हमने तीन सिलाइयाँ बिल्कुल प्लेन बना ली हैं जैसे हमने यहाँ पर स्टार्टिंग में बनाई थी। तो अब हम यहाँ पर बिल्कुल इसी तरह से काज बनाएंगे। अब यहाँ पर भी अब हम काज बनाएंगे। तो देखिए पहला फंदा उतारा, इसके इसके बाद चार फंदे हम बुनेंगे, दो तीन चार और ये पाँच। अब यहाँ पर हम सिलाई के ऊपर इस तरह से धागे को घुमाएंगे और दो फंदों का एक करेंगे इस तरह से। ये हमारा काज बन गया। जैसे हमने फंदा घटाया था वैसे ही हमारा फंदा बढ़ गया है साथ के साथ, और यही जाली यहाँ पर काज का काम करेगी। तो इस काज के बाद देखिए चार सिलाइयाँ और हम करेंगे। देखिए जाली वाला फंदा इस तरह से इसके साथ बुनने में आ जाएगा। अगर आप चाहें तो इसमें लूप भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर बटन लगाया हुआ है cap में, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। तो मैंने उसमें इसको अटैच करने के लिए यहाँ पर काज बनाए हैं। ये देखिए काज बनाने के बाद दो लाइंस हमारी प्लेन हो गई हैं, जैसे हमने इस साइड बनाई थी। ये देखिए दो लाइंस हैं। अब हम इसको यहाँ से बंद कर देंगे। दो फंदों का एक करते हुए यहाँ से इसको हम बंद कर देंगे। अब देखिए ये मास्क हमारा बनकर रेडी है। इसको अब हम cap में अटैच करेंगे। देखिए यहाँ पर cap में मैंने दोनों साइड ये बटन्स लगा दिए हैं, एक इस साइड लगाया है और एक इस साइड। तो ऐसे ही हम देखिए ये मास्क हम इसमें अटैच कर देंगे। तो ये मैं आपको अभी पहना के दिखाती हूँ इसका लुक कैसा आएगा। ये देखिए इस तरह से ये इसमें अटैच हो जाएगा। मैं आपको पहना कर दिखाती हूँ।
ये देखिए बनने के बाद इसका लुक इस तरह से आएगा। देखिए यहाँ पर हमने इसको अटैच कर दिया है।
I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए। Thanks for watching, bye.